नमस्ते दोस्तों, श्री मायापुर में आपका स्वागत है दुनिया की कीर्टन राजधानी यहां मायापुर की पवित्र भूमी में भक्ती और आनंद एक साथ मिलते हैं जिससे भक्ती और दिव्य प्रेम से भरा वातावरण बनता है हर साल 15 अगस्त से 20 अगस्त तक इसकौन मायापुर में श्री कृष्ण जन्माष्टमी का भव्य उत्सव होता है यह कोई मामूली जश्न नहीं है यह भगवान कृष्ण की दिव्य लीलाओं में एक गहरा अनुभव है कल्पना कीजिए कि आप हजारों भक्तों से घिरे हुए है सभी एक साथ मंत्रो चार और गायन कर रहे है उनकी आवाजें आपकी आत्मा को ऊपर उठा रही है और आपको दिव्य के करीब ला रही है महा अभिशेग, सांस्कृतिक कार्यक्रम और मनमोहक जूलन यात्रा आयोजन को अविस्मरणिय बनाते हैं जूलन यात्रा के दौरान आप एक सुन्दर ढंग से सजाये गए जूले पर श्रीश्री राधा माधव के जूलते हुए देखेंगे साथ में आत्मा को चूलेने वाले कीर्टन और भजन होंगे जीवन्त रंगों और खुशी के स्वरों से भरा यह त्योहार भगवान कृष्ण के प्रती गहरी भक्ती और प्रेम का प्रमान है लेकिन मायापुर सिर्फ एक त्योहार स्थल से कहीं बढ़कर है यह इसकौन का वैश्विक मुख्याले है और भव्य श्री श्री राधा माधव मंदिर परिसर का घर है मुख्य मंदिर कक्ष के भीतर आपको इसकौन के संस्थापक आचार्य श्रील प्रभुपात की मूर्ती उनके व्यसासन में मिलेगी अपनी सत्य निष्ठा और करुणा के लिए जाने जाने वाले इस पवित्र व्यक्ती ने दुनिया भर में लाखों लोगों को कृष्ण चेतना की अपनी शिक्षाओं से प्रेरिद किया है पीठा सीन देवता श्री श्री राधा माधव देखने लायक हैं जो अपने समर्पित साथियों से घिरे हुए हैं दिव्य कृपा और सुन्दरता विखेर रहे हैं ये देवता श्रील प्रभुपाद के लिए एक हार्दे कुपहार थे जो उनके मिशन की वैश्विक पहुँच और गहन प्रभाव का प्रतीक थे मायापुर में उत्सव जन्माष्टमी पर नहीं रुखते 15 अगस्त से 20 अगस्त तक श्री श्री राधा माधव की वार्शिक जूलन यात्रा श्रीधाम मायापुर को जगमगा देती है इस जीवन्त उत्सव में न केवल जूला समारो होता है बलकि आकरशक आतिशबाजी, कलाबाजी प्रदर्शन, आकरशक मंच कार्यक्रम और बच्चों और वयसकों को समान रूप से आनंदित करने वाली गतिविधियां भी होती है और चलिए बलराम पूर्णिमा को नहीं भूलते, जो अद्वितिय आयोजनों और विशेश समारोहों के साथ भगवान बलराम को सम्मानित करने के लिए समर्पित दिन है श्री मायापूर केवल एक जगह नहीं है, यह एक आध्यात्मिक यात्रा है, समान विचारधारा वाली आत्माओं का समुदाय है और दिव्य प्रेम और भक्ती का प्रकाश स्तंभ है चाहे आप आजीवन भक्त हो या आध्यात्मिक पत पर नए हो मायापूर आपको खुले हाथ हो और भक्ती से भरे दिल से स्वागत करता है आईए, श्री मायापूर के दिव्य वाता वरण में खुद को डुबोएं और कीर्तन, उत्सवों और भग्वान क्रिष्ण और उनके भक्तों की पवित्र उपस्थिती को अपने जीवन को बदलने दें श्री मायापूर की इस आध्यात्मिक खोज में मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद दुनिया की कीर्तन राजधानी हरे क्रिष्णा